कृपया आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
गाड़ी खड़ी है, चल पड़ी, चल पड़ा है चक्का, फिसल रही सड़क और मंजिल है एक तीर्थ। तीर्थ का अर्थ है जो भारी विपत्तियों से तार दे। आज हमारा काफिला बढ़ रहा है एक ऐसे तीर्थ पर जिसका अथर्ववेद में वर्णन है। रामयुग से भी पहले स्थापित था ये तीर्थ। भगवान राम रावण वध के बाद ब्रह्म हत्या के दोष से मुक्त होने के लिए भाइयों सहित आए थे यहां। भीष्म पितामह के भी पितामह प्रतीप भी यहां आकर sadhna करते थे। स्वर्गारोहण के लिए जाते हुए धृतराष्ट्र, गंधारी, कुंती, संजय तथा विदुर ने सप्तऋषि आश्रम में तप किया था। सातवीं शताब्दी में हेन सांग के लेखों में इसका वर्णन है। आला उदल भी यहीं काली पूजा करते थे। इक्कीस बार सिख गुरु अमरदास जी का भी यहां आना हुआ। अकबर भी यहां का जल पिया करते थे। उसकी ऊंचाई समुद्र तल से एक हज़ार चौबीस फीट। समय समय पर यहां दुनिया के कोने कोने से राजाओं, साधकों का आगमन होता रहा। हिंदुओं का यहां से संबंध है जन्म मरण का। चौदहवीं शताब्दी तक कहलाया यही स्थान मायापुरी और आज है नाम haridwar.
हम आ पहुंचे हैं haridwar. haridwar जिसके कई नाम हैं, haridwar, गंगद्वार, haridwar, कुशावर्त, मायापुरी। ये पांच नगरियों को बनाकर बना है एक haridwar. आप चलें मेरे साथ haridwar, मैं आपको परिचित कराऊंगा haridwar के गुप्त रहस्यों से, haridwar के गुप्त स्थलों से। आप मेरे संग देखें haridwar.
पांचवीं तथा सातवीं शताब्दी में वैराग्य के बाद राजा भरतहरि ने यहीं आकर तप किया था। कवि कालिदास की पुस्तक मेघदूत में भी यहां का वर्णन है। यह है नाथ संप्रदाय के संत राजा भरतहरि जी की तीर्थ स्थली भरतहरि गुफा। यहां की लंबाई उज्जैन तक है। अब इसको बंद कर दिया गया है। इस गुफा के दो रास्ते हैं। राजा भरतहरि आज भी दिखाई देते हैं, इसमें शक नहीं।
पतित पावनी गंगा के घाट पर बसा है haridwar.
सुखों का सार है,
अपना कल्याण करवाने को लोग दूर दूर से आते हैं।
सुखों का सार है। गंगा तट जो तन त्यागे, गंगा तट जो तन त्यागे, उस पापी का उद्धार है।
क्या इस तथ्य को हम नकार सकते हैं?
भूमि haridwar.
गंगा कोई साधारण नदी नहीं, हजारों नदी नाले, हजारों झरने समेटे चलती है गंगा। अपने साथ अथाह जल राशि लेकर चलती है गंगा। संसार में एक यही एक विचित्र वस्तु है जिसका कभी भी क्षय नहीं होता। संसार में ऐसी कोई वस्तु नहीं जिसको अगर हम अपने पास रखें तो उसका नाश हो जाता है। एक गंगा है, हजारों सालों से अविचल इस धरती पर बह रही है। शिव की जटा से निकली गंगा अजर है, शिव की जटा से निकली गंगा अमर है, गंगा अजर है।
अब देखें हम haridwar के रहस्य और जानें कुछ गूढ़ बातें जो बहुत कम जानते हैं।
गंगा की दर्शन को देव विचरते हैं,
राजा श्वेत ने यहां तप किया था और ब्रह्मा जी से वर लिया था। ब्रह्मा जी, आप विष्णु महेश के साथ यहां निवास करें। तभी से इस कुंड का नाम हुआ ब्रह्म कुंड।
को देव विचरते हैं,
यहां पर किया कर्म अनंत हो।
प्राणी परमार्थ sadhna करते हैं। इस धाम की महिमा जानो, इस धाम की महिमा
यहां पर स्नान से परम पद प्राप्त हो।
है।
कभी यहां विष्णु चरण के निशान थे, पर बाढ़ से मिट गए।
सुखों का सार है ये तपोभूमि,
राजा मानसिंह भी यहां आता था, उसका अस्थि तर्पण भी यहां हुआ था। ये है मानसिंह छतरी। इन सीढ़ियों की अपनी ही कहानी है। राजा भरथरी की ये थी तपोभूमि भरथरी गुफा। उन्हीं के आदेश से उनके भाई विक्रमादित्य ने करवाया था निर्माण पैड़ियों का।
सार्वभौम सत्यापित है हर
श्री गंगा सभा द्वारा यहां का इंतजाम किया जाता है।
उन्नीस सौ सोलह में haridwar की धार्मिक भावना को देखते हुए गंगा की रक्षा के लिए श्री गंगा सभा रजिस्टर्ड haridwar का जन्म हुआ।
यहां हवन करना,
सत्यापित है, की पौड़ी
गाय को भोजन देना, शिव पूजन, स्नान करने से अनन्य पुण्य की प्राप्ति होती है।
स्रोत जो भीम द्वापर से सतयुग त्रेता।
रात की आरती का दृश्य, मानो गंगा सोने चांदी की हो जाती है। हजारों हजारों की भीड़ इस अद्भुत दृश्य को देखने यहां रोज एकत्र होती है। कुशावर्त घाट। एक समय दत्तात्रेय ने यहां काफी समय तक तप किया था। एक समय जब वे समाधि में थे, तभी गंगा की एक तेज धारा ने उनके कमंडल, कुशा, वस्त्र तथा दंड को गंगा के प्रवाह में बहा दिया था। आंख खुलने पर जब दत्तात्रेय जी क्रोधित हो गंगा जी को श्राप देने लगे, तभी देवताओं की स्तुति के कारण शांत हुए। उन्होंने कहा, यहां गंगा ने मेरे सामान को अपने आवृत में लिया है, अतः इस स्थान का नाम कुशावर्त घाट हो गया और सारा सामान वापस आकर यहां चक्कर काटने लगा। आज भी फूल यहां चक्कर काटते रहते हैं, यानी परिक्रमा करते हैं इस स्थान की। यहां स्नान करने से गाय हत्या से मुक्ति।
उनके लिए शय्यादान किया जाता है, यानी कि रास्ते का सारा सामान, चप्पल, बैटरी, छाता, लैंप, ओढ़ने को रजाई आदि, पढ़ने को पुस्तकें, ये विधान है यहाँ का।
ये पितरों जो अपने जो गुजर जाते हैं उनके मोक्ष के लिए सैयादान होता है।
यहाँ और भी कई घाट हैं, विष्णु घाट, गणेश घाट, हनुमान घाट आदि। यहाँ स्नान का अलग अलग महत्व है। वंशावली। अगर हमें अपने सैकड़ों वर्षों के परिवार के बुजुर्गों की नामावली पता करनी है तो आइए यहाँ। ये संभाल कर रखते हैं हमारी वंशावलियां। ये कई प्रकार के विवादों में काफी लाभकारी होते हैं। मैंने स्वयं अपनी कई पीढ़ियों का परिचय पाया। इनके पास है सिख संत बंदा बहादुर जी के हस्ताक्षर तथा वंशावली, बाबा नानक जी की वंशावलियां, दसवें पातशाही गुरु गोविंद जी की वंशावलियां। विष्णु घाट, यहां स्नान करने से व्यक्ति ब्रह्म में लीन हो जाता है।
ब्रह्मकुंड से दक्षिण दिशा की ओर ये विष्णु तीर्थ कहलाता है और आजकल इसकी विष्णु घाट के नाम से प्रसिद्धि है।
कहते हैं यहां एक मणि मंडित सर्प स्नान करने आता है। भाद्रपद कृष्ण पक्ष को जल में प्रवेश करता है, स्नान कर बिल में चला जाता है। यह पूर्व जन्म में ऋषि श्राप से सर्प बन गया था। मनसा देवी मंदिर।
हमारा पड़ाव है अब मनसा देवी और हमारी यात्रा का माध्यम है ये उड़न खटोला। बहुत ही ऊंचाई पर ये मनसा देवी है। कलयुग का जहां आरंभ होना है, सर्पराज तक्षक ने राजा परीक्षित को दसना है। उसका ये संकल्प था कि मैं एक हफ्ते बाद आके राजा परीक्षित को डस लूंगा। और राजा परीक्षित ने विभिन्न प्रकार के उपाय कराए। उसी में से एक उपाय था कि जन्मेजय, जो राजा परीक्षित के बेटे थे, उन्होंने सर्प विध्वंस के लिए हवन शुरू कर दिया। समस्त देवी देवता सब लोग भगे हैं और जाकर मां मनसा देवी की शरण में बैठ गए हैं। क्या आप हमें बचा सकते हैं? क्योंकि मनसा देवी के एक बेटे हैं जिनका नाम है आस्तिक, और आस्तिक ही जन्मेजय को सर्प विध्वंस के लिए रोक सकते थे। नतीजा, जन्मेजय जी को आस्तिक जी ने प्रार्थना करके रोका और तब जन्मेजय जी ने सर्प विध्वंस को रोका। यानी कि वो एक हवन कर रहे थे जिसमें सर्पों का विनाश हो रहा था, यानी कि सर्प अपने आप आहुति बनकर देश प्रदेश से उस हवन कुंड में जाते थे और वो भस्म हो जाते थे। आज एक मैं आपको बड़ी गुप्त बात बताता हूं। अगर ओम तक्षक जन्मेजय, ओम तक्षक जन्मेजय का आप नाम लेंगे तो सर्प आपको कभी भी नहीं काटेगा, सर्प पीछे हट जाएगा। इसको आजमा कर तो देखें। और सर्व manokamna पूर्ण करने के लिए यहाँ पर धागा बांधा जाता है और धागा बांधने से कहते हैं सब प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण करती है मां मनसा देवी।
मनसा मन हरने वाली तेरी अजब है माया, manokamna पूर्ण करती जो भी जिसने चाहा। मनसा मन हरने वाली। जिसने तुझको मन से माना उसके भरे भंडारे, हर संकट से तूने उबारा, बिगड़े काज संवारे, बन के खिवैया सबका बेड़ा।
गंगा की यात्रा में मैं दिखाऊंगा आपको कुछ ऐसे रहस्यमय स्थान और कुछ ऐसी विचित्र बातें जो जन साधारण को नहीं पता। ये शोध का विषय है, शास्त्रों में वर्णित है। अगर आपके घर में कलह है और आप खुशकिस्मती से गंगा के किनारे हैं, सोमवार को थोड़े से गेहूं पिसवाएं।
एक मुट्ठी काले चने उसमें मिलाएं, छोटी सी एक रोटियां बनाएं और रोटियों को घी से चुपड़कर हल्दी से स्वास्तिक का निशान बनाएं। थोड़ा सा गुड़ रखें, गंगा जल के साथ गाय को खिलाएं। देखिए आपके घर में किस प्रकार से लाभ आता है। haridwar साधारण तौर पर लोग यहां गंग स्नान करने आते हैं। गंगा में स्नान करने से पहले गंगा से संबंधित कुछ उपाय जरूर करें। सबसे पहले गंगा के किनारे में पहुंचकर अपने पांवों को गंगा में डालने से पहले धो लें। आप जब गंगा में अपने पांव डालेंगे और sadhna करना चाहेंगे, आपको विशेष प्रकार की ऊर्जा का अनुभव होगा। आधे अंग तक यानी कि कमर तक के जल में जाकर और जब आप माला फेरें तो विशेष प्रकार की ऊर्जा का अनुभव होता है। आप करके तो देखें, निश्चित तौर पर लाभ पाएंगे।
सत्यनारायण मंदिर। हम आ गए हैं लक्ष्मीपति सत्यनारायण स्वामी के मंदिर। यहां पर की जाने वाली पूजा धन के लिए सचमुच काफी चमत्कारी होती है। देश के कई बहुत बड़े धनी परिवारों के लोग यहां अक्सर आकर पूजा पाठ करते और करवाते हैं। आप भी पूर्णिमा को यहां आकर पूजा करके तो देखिए। सूर्य की रोशनी मध्यम होने लगी। आकाश में लालिमा बिखर गई है। थोड़ी ही देर में पूरी काली चादर सितारों वाली ओढ़कर रात आ जाएगी। जमीन पर भी रात का जादू छाने लगा है। अब हमने भी किसी छत की शरण ले ली है। कल चमचमाती रोशनी में देखेंगे शहर को आपके साथ लेकर। तब तक राम राम।